Hey guys, good morning and welcome back my channel educational rkpoint. जैसा कि आपने देखा है कि आपका जो college allotment सेकेंड लिस्ट अब आ चुका है। अब आपके मन में ये सवाल है कि मैम क्या अब थर्ड लिस्ट आएगा, क्योंकि बहुत लोगों का नहीं हुआ है। बहुत लोगों को 45 पर भी कॉलेज मिल गया है, तो बहुत लोगों को 54 पर भी कॉलेज नहीं अलॉट हुआ है। तो ये क्यों हुआ है, किस कारण हुआ है, वो हम जानते हैं। अगर आप लोग इस चैनल पर नए हो, नए नए अपडेट पाना चाहते हो, एकदम एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन, तो बिल्कुल इस चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो यहाँ पे देख सकते हो ये आपका कॉलेज आईडी है, देन ये मिनिमम रैंक है और मैक्सिमम रैंक है। अगर आप इसके बीच में आते हो देन आपका, यानी कि यहाँ तक आते हो तो आपका इस कॉलेज को अलॉट किया होगा। तो कृपया कर अपना सीएमएल रैंक से मिला लीजिए, ये गवर्नमेंट कॉलेज का है। देन इसके बाद हम आते हैं तो फिर आपका यहाँ से आएगा शिक्षा शास्त्री वालों का, फिर सेमी गवर्नमेंट वालों का, फिर आपका आता है प्राइवेट कॉलेज। ये सारे हैं। तो एक बार अपना चेक कर लीजिएगा कि क्यों कैसे क्या हुआ है। तो मैं इसको टेलीग्राम पे डाल देती हूँ, वहाँ से आप लोग फटाफट चेक कर लीजिए, और व्हाट्सअप ग्रुप में भी जल्दी से जल्दी डाल देती हूँ। तो अब आपको आगे क्या करना चाहिए, जिन लोगों को कॉलेज अलॉट हो गया है वो लोग को नीचे आया होगा तीन हज़ार रुपये का पेमेंट करना है, तो पेमेंट कर लीजिए। देन आपको पसंद है एडमिशन जाकर ले लीजिए, क्योंकि अब आपके पास कोई चॉइस है नहीं। आपको कॉलेज मिला है तो बिल्कुल जाकर ले लीजिए। अगर आपको बहुत, अगर आप सक्षम है तो, अब ऐसा नहीं कि मजबूरी में, क्योंकि आपको दो साल पढ़ने हैं, दो साल अगर आप झेल सकते हो तो बिल्कुल ले लो। कोई कोई यूनिवर्सिटी ऐसी होती है कि बहुत जल्दी रिजल्ट भी नहीं देती है, तो कृपया कर ध्यान देकर इन सब बातों पर, इन सब बिंदुओं को देखकर ही एडमिशन लीजिएगा। आई होप सो कि आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई हो। अगर कुछ भी ऐसा बचा हो तो आप बिल्कुल मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो वहाँ से भी अगर जिन लोगों का नहीं हुआ है निराश मत होइए, आपका कोई बात नहीं। अगर आपका हो जाता है तो बहुत अगली बार के लिए अभी से ही तैयारी कीजिए, वो आपके लिए ज़्यादा। जैसा कि आपका बैच शुरू हो चुका है ऑलरेडी, तो आप उसमें इनरोल कर सकते हैं और अभी से पढ़िएगा तो मैं भी, क्योंकि जितने भी लोग अगर पढ़ रहे थे ना सही से, तो उन सबको कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं कोई कॉलेज फर्स्ट लिस्ट में ही मिल गया। जो भी बचे हुए थे थोड़े बहुत, उनको भी सेकेंड लिस्ट में हो ही गया। तो बाकी आपको क्या करना है क्या नहीं, पिछले बार की तरह इस बार भी गलती करनी है तो देख लीजिए। Thank you for watching us.